हेलो दोस्तों, स्वागत है आपको फिर से एक नई वीडियो के साथ। मेरा नाम है प्रवीण और आप देख रहे हैं RailPath चैनल। दोस्तों, आपको पता होगा कि भारत के जितने भी डिवीज़न में जेई पोस्ट होते हैं उसका 20% रिजर्व होता है डिपार्टमेंटल कैंडिडेट के लिए, ताकि Track मेंटेनर एलडीसी कोटा के तहत एग्जाम देकर 4200 ग्रेड पे की प्रमोशनल जेई की पोस्ट पर ज्वाइन हो सके। अगर आप भी आने वाली एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबा लें, जिससे आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। मटेरियल ट्रेन और ट्रैक मशीन के बारे में जानकारी लेंगे। तो मटेरियल ट्रेन और ट्रैक मशीन का चैप्टर से ये पहला क्वेश्चन है। रेलवे स्टेशनों में काम के निष्पादन के लिए सामग्री को लाने या ले जाने के लिए स्टेशनों के बीच या स्टेशन की सीमा के भीतर एक मालगाड़ी चलाने का आदेश देने का प्राधिकार किसको है? तो ये हो जाएगा मंडल परिचालन प्रधान यानी कि डीओएम को। आंसर हो जाएगा ए। सामग्री गाड़ी को चलाने से पहले सामग्री गाड़ी का गार्ड फिट टू रन प्रमाण पत्र डैश से प्राप्त करना चाहिए। तो इसका आंसर हो जाएगा फिट टू रन पर प्राप्त जो करेगा वो किन से करना चाहिए? तो वरिष्ठ सेक्शन इंजीनियर सीएनडब्ल्यू से, यानी आंसर हो जाएगा डी। सामग्री गाड़ी के आरंभ से पहले गार्ड को सुनिश्चित करना चाहिए कि, इसका आंसर हो जाएगा गाड़ी आवश्यक ब्रेक पावर के साथ उपलब्ध होना चाहिए, यानी इसका आंसर हो जाएगा सी। नीचे की ओर बांधने में सक्षम कुशल हाथ ब्रेक, सक्षम कुशल हाथ ब्रेक डैश में होना चाहिए। तो इसका आंसर हो जाएगा सामग्री गाड़ी के प्रत्येक वाहन में जो है हाथ ब्रेक होना चाहिए, आंसर ए हो जाएगा।
यदि किसी कारण से ब्लॉक सेक्शन में अग्रिम रूप से स्टेशन पर जाने के लिए एक मालगाड़ी के इंजन को अलग करना आवश्यक हो जाता है तो गार्ड को यह सुनिश्चित करना चाहिए कि गाड़ी, अगर इंजन अलग करना है मालगाड़ी से तो गार्ड सुनिश्चित करना चाहिए कि वो दोनों तरफ संरक्षित करना चाहिए। आंसर जो है बी हो जाएगा। जब भरी हुई मालगाड़ी का ड्राइवर एक लंबी धमाकेदार सीटी करता है और उसके बाद सीटी के तीन तेज धमाके होते हैं, इसका संकेत है कि, इसका संकेत क्या होगा? सामग्री गाड़ी ढलान पर रुक नहीं रही है और गार्ड को हाथ ब्रेक लगाना है, यानी यहाँ हो जाएगा नहीं, रुक नहीं रही है तो गार्ड को हाथ ब्रेक लगाना, इसका आंसर हो जाएगा बी। इंजन को सामग्री गाड़ी से इतना जुड़ा होना चाहिए कि इंजन जब गाड़ी के डाउन हिल एंड पर हो तब उसे डैश ग्रेड पर खड़ा होना चाहिए, तो इसका आंसर हो जाएगा one in hundred gradient, B हो जाएगा। डैश से तीव्र ढलान पर सामग्री गाड़ी को ढकेलने की अनुमति नहीं है, तो वो कितनी ढलान पर जो है सामग्री गाड़ी नहीं चलेगा, तो इसका आंसर हो जाएगा one in hundred, answer B हो जाएगा। जब गार्ड युक्त ब्रेक यान प्रमुख वाहन है तो वन इन हंड्रेड ढलान से आसान आरोहण या अवरोहण पर सामग्री गाड़ी के ढकेलने के लिए अनुमत गति क्या है, तो उसकी गति जो हो जाएगा, अगर ब्रेक यान है तो उसकी गति हो जाएगा पच्चीस किलोमीटर प्रति घंटा, आंसर सी हो जाएगा। जब गार्ड युक्त ब्रेक यान प्रमुख वाहन नहीं है तो वन इन हंड्रेड ढलान से आसान आरोहण या अवरोहण पर सामग्री गाड़ी के ढकेलने के लिए अनुमत गति है। अगर ब्रेक यान जो है नहीं है तो ढकेलने का जो गति रहेगा वो आठ किलोमीटर प्रति घंटा, इसको आठ किलोमीटर प्रति घंटा कर लीजिए, आंसर जो है डी हो जाएगा।
काम के बाद बीच सेक्शन में सामग्री गाड़ी शुरू करने से पहले इंजन के सामने एक और पिछले ब्रेकयान के सुविधाजनक स्थिरक एक हरे रंग का झंडा बांधा होना चाहिए ताकि लाइन पर काम करने वाले कर्मचारियों को यह संकेत मिले कि गाड़ी। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा पीछे ढकेली जा रही है। तो पीछे अगर ढकेली जा रही है तो हरे रंग का झंडा बांधा होना चाहिए, आंसर बी हो जाएगा। जब ब्लॉक सेक्शन में एक से अधिक track machine चल रही हो तो दो यूनिटों के बीच बनाए रखने वाली न्यूनतम दूरी डैश से कम नहीं होनी चाहिए। तो दो मशीन के बीच जो है न्यूनतम दूरी कितनी से कम नहीं होनी चाहिए? तो इसका आंसर हो जाएगा 150 मीटर। जब इंजन ढकेल रहा है और ब्रेक यान आगे लगा है तो सामग्री गाड़ी की गति सीधे Rail Path पर डैश किलोमीटर प्रति घंटे और टर्न आउट Track पर डैश किलोमीटर प्रति घंटा होनी चाहिए। तो सीधे रेल पर होनी चाहिए 25 किलोमीटर प्रति घंटा और टर्न आउट पर होनी चाहिए 8 किलोमीटर प्रति घंटा। तो इसका आंसर हो जाएगा डी। जब इंजन ढकेल रहा है और ब्रेक यान आगे नहीं लगा है तो सामग्री गाड़ी की गति डैश किलोमीटर प्रति घंटा से अधिक नहीं होनी चाहिए। तो अगर ब्रेक यान नहीं लगा हुआ है तो इसका किलोमीटर प्रति घंटा जो हो जाएगा ये हो जाएगा 8 किलोमीटर प्रति घंटा, यानी आंसर ए हो जाएगा। सामग्री ट्रेन के एक लाइन ब्लॉक को क्लियर करते समय यह सुनिश्चित किया जाना चाहिए कि तो अगर आप एक लाइन ब्लॉक को क्लियर कर रहे हैं तो आपको सुनिश्चित करना है संचलन आयामों को अवरुद्ध करने वाली कोई सामग्री नहीं बच गई है, यानी लाइन पे कोई भी सामान नहीं छूटना चाहिए। आंसर जो है बी हो जाएगा। तो दोस्तों सामग्री गाड़ी और track machine के बारे में मैं क्वेश्चन करा दिया हूँ। आपको यह वीडियो कैसा लगा आप कमेंट में करके ज़रूर बताएंगे। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन दबा ले, जिससे नेक्स्ट आने वाला वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। और दोस्तों अगर ये वीडियो अच्छा है तो आप अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें, जिससे आपको दोस्त को भी यह लाभ मिले। धन्यवाद दोस्तों।